Hello everyone, welcome back to Smart Learning. आज के वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करने जा रहे हैं। इससे पहले वाले वीडियोस में हमने देख चुका है chapter 4 का इंट्रोडक्शन, जिसमें हमने देखा कि हम किसी भी Quadratic Equation को सॉल्व कैसे करें। उसके दो मेथड हैं, एक तो फॉर्मूला मेथड और एक तो फैक्टराइजेशन मेथड। इस एक्सरसाइज में हमें फैक्टराइजेशन मेथड से सारी इक्वेशंस को सॉल्व करना है। हमारा पहला क्वेश्चन यही है कि हमें कुछ इक्वेशंस दी गई हैं और इसका हमें सॉल्यूशन निकालना है बाय फैक्टराइजेशन मेथड। ठीक है, चलिए बिना किसी देरी let's jump into the video. तो हमारी पहली इक्वेशन है x square minus three x minus ten. तो इससे पहले वाले वीडियोस में हम लोग फैक्टराइजेशन करना सीख चुके हैं। वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, you can check that out below. तो x square minus three x minus ten, तो सबसे पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि जो हमारी इक्वेशन है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में दी गई है या नहीं। और हम सभी जानते हैं कि स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है Quadratic Equation का। ये हमारी Quadratic Equation का स्टैंडर्ड फॉर्म, डिग्री वाला x होता है वो हमारा सबसे पहले आता है, फिर उससे छोटा, फिर हमारा कांस्टेंट। तो हमारे यहाँ पे यही दिया हुआ है, तो सब कुछ बढ़िया है। अब आपको क्या करना है, इस एक्स स्क्वायर के आगे क्या लिखा हुआ है भैया, कुछ नहीं लिखा, मतलब वन। इस वन को इससे मल्टीप्लाई करना है। कितना आंसर आया, टेन। ठीक, उसको कोने में लिख लीजिए। अब ये जो बीच वाला नंबर है ना थ्री, इसको आपको ऐसे तोड़ना है कि ऐसे दो नंबर्स में तोड़ना है जिन दो नंबर को प्लस या माइनस करने पर थ्री आंसर आए, माइनस थ्री, और मल्टीप्लाई करने पर टू आए। तो इसके लिए अगर मैं इसे ऐसे तोड़ दूं एक्स स्क्वायर माइनस, हाँ और एक और ट्रिक है, मैंने आपको बताया ही था, टेन के पहले क्या लगा है, माइनस, तो आप यहाँ पे एक ब्रैकेट बना लीजिए और इन दोनों के बीच में जो दो हम नंबर चूज करेंगे उसके बीच में भी माइनस आएगा। अगर मैं यहाँ पे लिख दूं माइन-, फाइव माइनस टू, तो हमारा आंसर थ्री आ जाएगा, राइट। तो अब क्या होगा भैया, ये जो माइनस है अंदर मल्टीप्लाई होगा, तो ये हो जाएगा x square minus five x, ये एक्स भी तो है, और ये minus minus plus two x minus ten is equal to zero. अब आप देखिए minus five x plus two x कितना आंसर आएगा, माइनस थ्री एक्स। ठीक है, अब हमें क्या करना है भैया, बस पेयरिंग कर लेनी है दो दो की। तो यहाँ पे हम लोग इसका कॉमन निकालेंगे एक्स और अंदर बचेगा एक्स माइनस फाइव, फिर हम लोग इसमें कॉमन निकालेंगे तो अं-, अंदर बचेगा x minus five is equal to zero. ठीक है, हमने टू कैसे कॉमन निकाला, क्योंकि इसमें टू था और टेन भी तो टू फाइव ज़ा टेन होता है ना, तो इसमें से भी हमने टू फाइव ज़ा का टू बाहर निकाल लिया, अंदर फाइव बचा, राइट। तो हम देख, हमें दिख रहा है कि दोनों ब्रैकेट सेम है, मतलब कि हम सही जा रहे हैं, तो हम ये दोनों ब्रैकेट कॉमन ले लेंगे और बाकी जो बचा उसे एक ब्रैकेट में रख देंगे।
ठीक, तो ये आ गए हमारे दो फैक्टर्स। इससे हम लोग x की वैल्यू पता कर सकते हैं। तो हमें कैसे पता करनी होती है भैया, एक फैक्टर को उठाया, इज इक्वल टू ज़ीरो रखा, तो x की वैल्यू एक आ गई, क्या फाइव आ गई, इधर माइनस फाइव था उधर जाके फाइव हो गया। एक और फैक्टर उठाया, क्या है plus two is equal to zero रखा, तो एक और x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू आ गई। तो ये हो गया हमारा सॉल्यूशन, फाइव और माइनस टू हमारा आंसर है। तो हमको समझ में आ गया है भैया कि क्या करना है, हमें एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट से कांस्टेंट को मल्टीप्लाई करना है, फिर उसके बाद बीच वाले नंबर को ऐसे तोड़ना है, ऐसे दो नंबर्स में तोड़ना है जिसे मल्टीप्लाई करने पर हमारा ये आंसर आए और प्लस या माइनस करने पर वो बीच वाला नंबर खुद आ जाए। ठीक है, और बस फिर वही जो हम लोग नाइन्थ में करते आए हैं। तो ये था हमारा फर्स्ट वाला। अब हम चलते हैं सेकंड वाले। सेकंड वाला है two x square plus x minus six. तो सबसे पहले तो कंपेयर कर लीजिए, क्या ये इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म में है? बिल्कुल है। तो अब हमें क्या करना है, टू इंटू सिक्स कितना हो गया भैया, ट्वेल्व हो गया। अब बीच में क्या है भैया, कुछ नहीं है, मतलब वन है। तो हमें ऐसे दो नंबर्स में तोड़ना है जिसको प्लस या माइनस करने पर क्या है भैया, वन आंसर आए। तो ट्वेल्व के फैक्टर्स लिख लेते हैं ना, टू इंटू सिक्स ट्वेल्व होता है, थ्री इंटू फोर ट्वेल्व होता है और ट्वेल्व इंटू वन ट्वेल्व होता है। तो इनमें से कौन सा पेयर आपको ऐसा लग रहा है कि जिसको माइनस करने पर या प्लस करने पर आंसर वन आएगा? ये वाला फोर माइनस थ्री कितना हो जाएगा, वन, और फोर इंटू थ्री क्या होगा, ट्वेल्व। तो यहाँ पे सिक्स के आगे माइनस लिखा है, मतलब ब्रैकेट में क्या आना चाहिए, माइनस आना चाहिए। तो four minus three x minus six is equal to zero. ठीक है, अब ये जो प्लस है ये अंदर मल्टीप्लाई होगा, तो two x square plus four x minus three x minus six is equal to zero. बस अब हमें क्या करना है, पेयरिंग कर लेना है। तो ये हो गई हमारी पेयरिंग। अब इसमें से क्या कॉमन आएगा, टू तो आएगा ही और एक्स भी आएगा, अंदर क्या बचेगा, एक्स प्लस टू। इसमें क्या कॉमन आएगा, थ्री, अंदर क्या बचेगा, x plus two is equal to zero. अब x plus two x plus two common ले लेते हैं और बाकी जो बचा वो एक ब्रैकेट में। ये इज इक्वल टू ज़ीरो लगाना बहुत ज़रूरी है, इसी में आपके मार्क्स कट जाते हैं अगर आप इज इक्वल टू ज़ीरो नहीं लगाते तो। ठीक है, अब हमारे जो है दो फैक्टर्स आ गए एक्स प्लस टू और टू एक्स माइनस थ्री। तो अब हमें क्या करना है, x plus two is equal to zero, तो x is equal to minus two, right. Two इधर से इधर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। Two x minus three is equal to zero, अब थ्री इधर जाएगा तो two x is equal to three, फिर टू इधर मल्टीप्लाई में तो इधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, तो x is equal to three by two.
तो एक x हमारा थ्री बाई टू आ गया और एक x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू आ गई। ये दोनों ऐसी वैल्यूज होती हैं जिनको अगर आप इस इक्वेशन में x की जगह पर रखेंगे तो पूरे इक्वेशन का जो आंसर आएगा वो ज़ीरो हो जाएगा। आप माइनस टू रख के देख लीजिए, आप थ्री बाई टू रख के देख लीजिए, अगर आपने x की जगह पे ये दोनों रखे तो ये पूरा जो इक्वेशन है वो ज़ीरो हो जाएगी। ये मतलब होता है हमारा सॉल्यूशन फाइंड करने का। तो ये था हमारा सेकंड वाला। अब हम चलते हैं हमारे थर्ड वाले क्वेश्चन पे। तो अब तो भैया आपको याद ही हो जाना चाहिए कि हमारा पहला स्टेप क्या है। हमारा पहला स्टेप है कि हम इसे कंपेयर करेंगे। तो ये a x square plus b x plus c के फॉर्म में कम्प्लीटली है, तो ये भैया बढ़िया है। अब हमें क्या करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है। तो रूट दे के हमें घबराना बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम five root two into root two करेंगे तो root two into root two कितना हो जाएगा, टू, तो फाइव इंटू टू बचेगा, मतलब कि टेन, ठीक। Root two into root two two होगा, ठीक हो गया, तो फाइव इंटू टू टेन हो गया, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब हमें सेवन एक्स को ऐसे तोड़ना है, माइनस करने पर नहीं प्लस ही करने पर, क्यों, क्योंकि यहाँ पे प्लस का साइन लगा हुआ है। तो root two x square plus bracket बना लो, बीच में प्लस का साइन होना चाहिए, x plus five root two is equal to zero. अब आप ही बताइए, टू इंटू फाइव टेन होता है और टू प्लस फाइव भी टेन ही होता है, तो टू प्लस सॉरी और टू प्लस फाइव भी सेवन होता है। तो यहाँ पे हमारा जो पेयर है वो टू और फाइव का बना, तो root two x square plus two x plus five x plus five root two is equal to zero, ठीक है। अब फिर से हमें पेयरिंग करनी है, रूट देखकर तो घबराना है नहीं। यहाँ पे क्या कॉमन आएगा, एक x तो कॉमन आ ही रहा है, वो हमें दिख रहा है, बट एक रूट टू भी कॉमन आ रहा है। वो कैसे आ रहा है, जो टू है ना, जो टू है ना वो root two into root two करके बनना है, राइट। तो इसमें से एक रूट टू हम कॉमन ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पे भी एक रूट टू है, तो एक रूट टू हमारा कॉमन आ गया और एक x भी कॉमन आ गया। अंदर क्या बचा भैया, x प्लस रूट टू बचा, राइट। अब ये रूट टू एक्स को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट टू एक्स स्क्वायर और रूट टू एक्स को रूट टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स, राइट। अब यहाँ पे क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ तो सीधा सीधा फाइव कॉमन आ रहा है और कुछ आ ही नहीं रहा। अंदर क्या बचा, root two x plus root two. तो यहाँ भी x प्लस रूट टू आ गया, यहाँ भी x प्लस रूट टू आ गया। अब हमें x प्लस रूट टू वाले ब्रैकेट को कॉमन ले लेना है एंड बाकी जो बचा वो एक ब्रैकेट में।
तो ये निकल के आ गए हमारे दो फैक्टर्स x के। अब इसको इज इक्वल टू में ज़ीरो में रखना है और आंसर निकालना है कि x की दो कौन सी वैल्यू होगी। यहाँ तक मैंने कर दिया, अब बाकी आपको इज इक्वल टू में रख के इसकी दो वैल्यू कमेंट करनी है, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन। तो भैया इस वाले क्वेश्चन में ना हमें जो सबसे ज़्यादा परेशान कर रहा है, हमें सबसे पहला स्टेप ये करना है कि उसे दफा करना है। क्या हमें सबसे ज़्यादा परेशान कर रहा है? ये ये वन बाय एट, इससे ही हमें डर लग रहा है ना कि कैसे करेंगे सॉल्व, तो इसी को हटा दीजिए। हमें, हम जानते हैं कि जब भी हमें कोई भी इक्वेशन में हमें अपनी सहूलियत के हिसाब से चेंजेस करने होते हैं तो हम उसमें मल्टीप्लाई, डिवाइड, प्लस, माइनस कर सकते हैं, बशर्ते वो पूरी इक्वेशन में होना चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पर पूरी इक्वेशन को एट से मल्टीप्लाई कर दूं तो मैं कुछ गलत तो कर नहीं रही। तो अब हमें क्या करना है, एट को जो है ना पूरी इक्वेशन से मल्टीप्लाई कर देना है। तो एट इंटू टू हो जाएगा सिक्सटीन, राइट। यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब वन है, एट इंटू वन हो जाएगा एट, और eight into one by eight कितना हो जाएगा, एट से एट कैंसिल, तो बचेगा क्या, सिर्फ वन। तो अब जो हमें सबसे ज्यादा परेशान कर रहा था that is one by eight, वो यहाँ से जा चुका है। अब हमें क्या करना है, वही जो हम लोग करते हुए आए हैं, सिक्सटीन इंटू क्या करना है, वन करना है। तो हमारा आंसर क्या आएगा, सिक्सटीन। अब बीच वाले यानी कि एट को ऐसे तोड़ना है कि प्लस या माइनस करने पर हमारा आंसर सिक्सटीन आए, नहीं हमारा आंसर एट आए और मल्टीप्लाई करने पर सिक्सटीन आए। तो इसके लिए सिक्सटीन के फैक्टर्स लिख लीजिए, two into eight is equal to sixteen, four into four is equal to sixteen, right, और sixteen into one is equal to sixteen. और भी कुछ होते हैं क्या, आई डोंट थिंक सो। तो हमारा इसी में काम बन जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, तो अब हमें दिख रहा है कि फोर प्लस फोर भी एट होता है और फोर इंटू फोर सिक्सटीन होता है। तो हम simply sixteen x square minus four plus four x plus one is equal to zero लिख। अब हमें क्या करना है, माइनस अंदर मल्टीप्लाई होगा तो sixteen x square minus four x minus four x plus one is equal to zero. तो अब हम लोग क्या करेंगे भैया, पेयरिंग करेंगे। इसमें क्या कॉमन आएगा, फोर एक्स कॉमन आएगा, अंदर क्या बचा, फोर एक्स माइनस वन। इसमें क्या कॉमन आएगा, माइनस वन कॉमन आएगा, अंदर क्या बचा, four x minus one is equal to zero. तो हमारा आंसर क्या आ गया, तो हमारा जो फैक्टर्स आ गए वो क्या आ गए, फोर एक्स माइनस वन और फोर एक्स माइनस वन। तो इसमें जो एक्स की वैल्यू निकलेगी दो, वो दोनों सेम होगी, that is one by four, one by four. ठीक है, तो हमारे चार क्वेश्चंस कर लिए हैं। जो फिफ्थ वाला क्वेश्चन है वो आप सबके लिए होमवर्क है। अगर आपको उसका आंसर नहीं बनता you can comment down below, और बन जाता है तो भी कमेंट कर देना कि क्या आंसर आया। ठीक है, चलिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दूसरों के साथ शेयर कर दीजिए। Also if you haven't subscribe to my channel yet, तो किस बात की देरी है, जल्दी से जल्दी से सब्सक्राइब करिए। It is free of cost, कोई पैसे नहीं लग रहे हैं। ठीक है, चलिए मिलती हूँ आपसे बहुत जल्द मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए take a very very well care of yourself and your family and bye bye.